अस्सलामुअलैकुम, this is Faisal Shabbir. क्या हाल चाल है? सब ठीक ठाक हैं? मेरी आज की ये वीडियो स्पेशली स्टूडेंट्स, टीचर्स और ऑफिस वर्कर्स के लिए है। आप सब लोगों की कॉमन नीड है एक बेहतरीन किस्म का PDF software editor reader. आप लोगों ने बहुत से PDF editor रीडर्स ट्राई करके देखे होंगे, लेकिन किसी में आपको कोई फीचर नहीं मिलता, किसी में कोई फीचर नहीं मिलता। तो आज की इस वीडियो में आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व करने जा रहा हूँ। इस वीडियो में आपको मिलेगा एक बेहतरीन प्रोफेशनल प्रीमियम PDF software, जिसमें आपको PDF से रिलेटेड हर वो टूल मिल जाएगा जो आप यूज़ करना चाहते हैं या जिसकी आपको ज़रूरत है। और सिर्फ इतना ही नहीं, ये PDF रीडर एक free software है, लेकिन अगर आप इसका प्रीमियम वर्जन यूज़ करना चाहते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट, तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है। पहले 100 यूज़र्स को giveaway मिलेगा, जो भी उनको डाउनलोड करेगा उनमें से पहले 100 यूज़र्स के पास प्रीमियम वर्जन जाएगा। बाकी free में भी आप इसको इजीली यूज़ कर सकते हैं। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, उस पर क्लिक करके फ़ौरन इसको डाउनलोड कर लें, इससे पहले कि आपका नंबर 101 हो जाए। तो जब आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये वेबसाइट ओपन होकर आ जाएगी। iTop PDF simple powerful and free PDF editor है। इसमें आप तमाम तरह के काम कर सकते हैं। आप अपनी PDF फाइल को edit कर सकते हैं, कन्वर्ट कर सकते हैं, मर्ज कर सकते हैं, स्प्लिट कर सकते हैं, कंप्रेस कर सकते हैं और प्रोटेक्ट कर सकते हैं। पेजेस को अरेंज कर सकते हैं, उनको व्यू कर सकते हैं, उन पर सिग्नेचर्स अपने ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ से आपने इसको डाउनलोड कर लेना है। इस पर क्लिक करके आपने इसको इंस्टॉल करना है और यहाँ पे आपने इंस्टॉल नाउ पे क्लिक कर देना है। ज़्यादा हैवी software नहीं है, चंद ही लम्हों में ये इंस्टॉल हो जाता है। लीजिए हमारा software इंस्टॉल हो चुका है। रन नाउ पे क्लिक करते हैं तो लीजिए हमारा software इंस्टॉल होकर रेडी होकर हमारे सामने आ चुका है। आप अपनी PDF फाइल्स को PDF से वर्ड में कन्वर्ट कर सकते हैं, इमेज टू PDF कर सकते हैं, edit कर सकते हैं, कंबाइन कर सकते हैं, कंप्रेस कर सकते हैं, PDF टू इमेज कर सकते हैं, किसी भी तरह की फाइल को PDF में ला सकते हैं। ओपन PDF पे क्लिक करके आपने अपनी PDF फाइल को इंपोर्ट कर लेना है और उसके बाद आप जैसा चाहें उस पर वर्क कर सकते हैं। आप PDF टू वर्ड करना चाहें इस पर क्लिक करेंगे और आपकी PDF फाइल वर्ड में ऑटोमेटिकली कन्वर्ट हो जाएगी चंद लम्हों में। जस्ट आपने क्लिक करना है कन्वर्ट टू वर्ड और आपकी फाइल कन्वर्ट होकर आपके सामने आ जाएगी। ये देखें जी हमारी PDF फाइल डॉक एक्स में कन्वर्ट हो चुकी है, एम एस वर्ड में कन्वर्ट हो चुकी है। अब आप जैसे चाहें इसको edit कर सकते हैं, जहां पे यूज़ करना चाहें आप इजीली कर सकते हैं। बिल्कुल ऐसे ही अगर आप अपनी PDF फाइल में से इमेजेस को हासिल करना चाहते हैं तो PDF टू इमेज करेंगे, PDF टू एक्सेल कर सकते हैं, PDF टू पावर पॉइंट कर सकते हैं, PDF टू टेक्स्ट कर सकते हैं। आपको हर तरह का टूल यहाँ पे मिल जाता है। आप जिस भी फाइल में कन्वर्ट करना चाहें, जिस भी टाइप में कन्वर्ट करना चाहें, अपनी PDF फाइल को वहाँ पे कन्वर्ट कर सकते हैं। बिल्कुल ऐसे ही अगर आप अपनी PDF फाइल को कंप्रेस करना चाहते हैं तो कंप्रेस पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप अपनी क्वालिटी को चूज करेंगे, जिस भी क्वालिटी में आप उसे कन्वर्ट करना चाहते हैं। उसके बाद आपने कंप्रेस पे क्लिक करना है और आपकी फाइल फ़ौरन ही कंप्रेस होके आपके सामने आ जाती है। ये देखें जी, पहले साइज 41 KB था, अब 33 KB है। इस तरीके से आप अपनी PDF फाइल्स को कंप्रेस कर सकते हैं। अगर आप इसके edit मेन्यू में जाते हैं तो यहाँ पर आपको मजीद फीचर्स मिल जाते हैं। आप कोई टेक्स्ट ऐड करना चाहें, कोई इमेज ऐड करना चाहें, कोई पेज ऐड करना चाहें, वाटर मार्क ऐड करना चाहें, कोई लिंक ऐड करना चाहें, कोई बुक मार्क ऐड करना चाहें, आप जो कुछ अपनी PDF फाइल में edit करना चाहते हैं, ऐड करना चाहते हैं, रिमूव करना चाहते हैं, इस software के जरिए इजीली कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर आप टेक्स्ट ऐड करना चाहते हैं तो टेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। जहाँ पे आप टेक्स्ट ऐड करना चाहें वहाँ पे अपने बॉक्स बना लेना है उसके बाद आप उसमें इजीली एडिटिंग कर सकते हैं। इस तरीके से आप कुछ भी ऐड करना चाहें आप इजीली कर सकते हैं। नेक्स्ट मेन्यू है कमेंट का। इसमें भी आपको तरह तरह के फीचर्स और टूल्स मिल जाते हैं। फॉर एग्जांपल आप किसी चीज़ को अंडरलाइन करना चाहते हैं, जस्ट आपने उसको क्लिक करके उस लाइन को आपने ड्रॉ कर देना है और वही चीज़ आपकी अंडरलाइन हो जाएगी। अगेन कोई टेक्स्ट लिखना चाहें, टेक्स्ट बॉक्स बनाना चाहें, कमेंट बॉक्स बनाना चाहें, कोई स्टैंप लगाना चाहें, अटैचमेंट करना चाहें तो आप सब कुछ कर सकते हैं इस software के अंदर। इसी तरह किसी चीज़ को अगर आप हाईलाइट करना चाहते हैं, हाईलाइट पे क्लिक करेंगे, उस चीज़ को आप हाईलाइट कर सकते हैं बड़ी आसानी के साथ। इसके बाद अगला मेन्यू है इसकी प्रोटेक्शन के लिए। आप अपनी pdf फाइल को ईजिली एनक्रिप्ट कर सकते हैं और इसमें आपको वो प्रीमियम फीचर मिलता है सिग्नेचर वाला। आप जैसा चाहें सिग्नेचर क्रिएट करके इसमें ऐड कर सकते हैं जहाँ पे चाहें। आप टाइप करना चाहें टाइप कर सकते हैं, ड्रॉ करना चाहें ड्रॉ कर सकते हैं, इंपोर्ट करना चाहें इंपोर्ट कर सकते हैं। आप जिस कलर में सिग्नेचर ऐड करना चाहते हैं वो कलर चूज़ करके आप अपना सिग्नेचर यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। इस तरीके से आप इसको जहाँ रखना चाहें वहाँ पे रख देंगे, आपका सिग्नेचर ऐड हो जाएगा। आप इसको जो भी साइज़ देना चाहते हैं वो साइज़ भी दे सकते हैं, कलर भी दे सकते हैं और लोकेशन भी अपनी मर्जी की रख सकते हैं। इसके बाद मेन्यू है पेजेस का। आप अपने पेजेस को इजीली अरेंज कर सकते हैं। जिस पेज को जहाँ पे लेके जाना चाहते हैं आप वहाँ पे इसको मूव आउट कर सकते हैं। इसके अलावा आप इसमें लेफ्ट राइट कर सकते हैं, पेज को डिलीट कर सकते हैं, एक अकेले पेज को निकालना चाहें इस फाइल में से उसको निकाल सकते हैं, इंसर्ट करना चाहें इंसर्ट कर सकते हैं, रिप्लेस कर सकते हैं, क्रॉप कर सकते हैं, कंबाइन कर सकते हैं, स्प्लिट कर सकते हैं और अकेले अकेले पेज को भी आप कंप्रेस कर सकते हैं। तो iTop PDF स्टूडेंट्स के लिए, टीचर्स के लिए, ऑफिस वर्कर्स के लिए एक कमाल का software है। इसमें आपको बहुत से फ्री यूजफुल टूल्स मिल जाते हैं और अगर आप इसका प्रीमियम वर्जन यूज करना चाहते हैं तो फौरन डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पे क्लिक करें, आपको फ्री वर्जन मिल जाएगा प्रीमियम। लेकिन पहले 100 यूजर्स के लिए, बाद में आने वालों से माफ़ी चाहूंगा क्योंकि इसके मैं 100 लाइसेंस ही हासिल कर पाया हूं। तो जल्दी से इसको डाउनलोड करें, इसको इंस्टॉल करें, इसको ट्राई करके देखें, इंशाल्लाह ये आपके बहुत काम आने वाला है। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक कर लें। ज़िंदगी रही तो फिर से मुलाकात होगी। अस्सलाम वालेकुम।